हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Students Buzz की इस न्यू फ्रेश वीडियो में। दोस्त, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICAR के कट ऑफ के बारे में। जैसा कि दोस्त आप लोग जानते हैं कि ICAR का एग्ज़ाम यूजी की मैं बात कर रहा हूँ सोलह, सत्रह और बाईस सितंबर को हुआ था। ऐसे में आप लोगों का रिजल्ट भी NTA ने डिक्लेयर कर दिया है, हालांकि आपका रैंक अभी तक डिक्लेयर नहीं किया गया है। तो दोस्त, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICAR के टॉप एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ के कट ऑफ के बारे में। यहाँ पे मैं सभी कैटेगरीज की बात कर रहा हूँ, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी। और इसको बनाने के लिए और हेल्प करने के लिए हम स्पेशल thanks बोलना चाहेंगे अपने रोहित भैया और अमन सैनी भैया की, जो कि बीएचयू में इस समय मास्टर्स कर रहे हैं, जिनकी मदद से ये कट ऑफ उन्होंने प्रिपेयर करने में हमारी बहुत हेल्प किया है, तो उनको बहुत बहुत thank you. और गाइज, आपसे रिक्वेस्ट है कि बहुत से ऐसे हमारे आप में से जो हमारे व्यूवर्स हैं वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ यार ऐसा मत किया कीजिए, क्योंकि मैंने यूट्यूब स्टूडियो में चेक किया था तो वहाँ पे एट्टी नाइन, एट्टी फाइव परसेंट अभी भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो बिना चैनल को सब्सक्राइब किए हुए वीडियो को देख रहे हैं। एंड दोस्त, आपको एक ओवरव्यू दे दूं कि आखिर इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, क्या सीखने वाले हैं। देखिए दोस्त, इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगा है, तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करना है आप सभी को। और दोस्त, इस वीडियो में देखिए ICAR की जितनी भी टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेज हैं, उनकी यहाँ पे देखिए एक एक्सपेक्टेड cut off marks की लिस्ट प्रिपेयर की गई है। और इसमें आपकी सभी कैटेगरीज जैसे जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, इन चारों कैटेगरीज को मैंने अलग-अलग यहाँ पे लिस्ट में यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे हो सकता है कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ मिस हो गई हों, लेकिन यहाँ पे जो मोस्टली टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं ICAR की, उन सभी का यहाँ पे एक ओवरऑल व्यू आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। सो दोस्त, सबसे पहले हम बीएचयू से ही स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे यदि आप जनरल कैंडिडेट हैं, 420 प्लस मार्क्स आ रखा है, तो यहाँ पे आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। ओबीसी कैंडिडेट के लिए 395 प्लस और ईडब्ल्यूएस के लिए 410 प्लस, एससी कैंडिडेट के लिए 360 प्लस और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे 310 मार्क्स होना चाहिए। सो फ्रेंड्स, यदि हम बात करें एनडीआरआई करनाल यानी कि नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि करनाल हरियाणा में है, तो इसके यदि हम यहाँ पे कट ऑफ की बात करें, यहाँ पे देखिए हम यूजी की केवल बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे आपका जो कट ऑफ होता है लगभग इस बार का 390 प्लस होने वाला है। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो 385, 380 ये होने वाला है आपका। और एससी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे 355 यानी कि 355 प्लस और एसटी कैटेगरी की यहाँ पे 300 होने वाला। एंड दोस्त, यदि हम बात करें चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि हिसार हरियाणा में है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यदि हम जनरल कैंडिडेट की बात करें तो 385 प्लस यहाँ पे 10 और ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे 380 यदि आपका मार्क्स है तो यार सिलेक्शन आपका डेफिनेटली यहाँ पे हो जाएगा। एससी कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 370 प्लस होने वाला है और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स की यहाँ पे 290, ठीक है। तो यदि आप इन सभी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, इतना मार्क्स है आपका, तो यहाँ पे आप आपका जो डेफिनेटली सिलेक्शन है हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स, यदि आप सेम स्टेट से बिलोंग करते हो जहाँ पे मैं यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको जो स्टेट डोमिसाइल होता है उसका रिजर्वेशन यहाँ पे जो सीटें होती हैं उसका बेनिफिट आपको यहाँ पे मिल जाता है। सो दोस्तों, यदि हम बात करें जीवीपीयूटी यानी कि Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology, जो कि पंतनगर उधम सिंह जो डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड में है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि आपका मार्क्स 380 प्लस आता है तो यहाँ पे आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। ओबीसी के लिए 375 और ईडब्ल्यूएस के लिए सेम वही, और एससी कैटेगरी के लिए यहाँ पे 340 प्लस होने वाला है इसका जो कट ऑफ, और एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पे 280 प्लस, ठीक है। सो दोस्तों, यदि हम बात करें आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि जोरहट आसाम में है, तो यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे आपका जो कट ऑफ होने वाला है 375 प्लस। यदि आप ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से, देखिए ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का लगभग सेम ही रहता है, पर 2-4% ऊपर नीचे वेरी करता रहता है, तो इसको मैंने एक ही कैटेगरी में रखा है, ठीक है। हालांकि कैटेगरी तो दोनों अलग अलग है, लेकिन यहाँ पे मैंने एक ही में रखा है, ठीक है। तो यदि आपका मार्क्स यहाँ पे 370 प्लस आ रहा है तो यहाँ चांसेस आपके यहाँ पे ज़्यादा हैं। यदि आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, यदि आपको आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में एडमिशन चाहिए तो 350 प्लस आपका मार्क्स होना ज़रूरी है। और यदि एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो 285, ठीक है। एंड दोस्तों, आपको इसके रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम होता है, आप पर्सनली हमें कांटेक्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ड्रॉप your queries करके लिंक मिल जाएगा। RITURAJ SINGH M Z P Instagram पे आप मैसेज कर सकते हैं। और आप हमारा चैनल टेलीग्राम पे यदि अभी तक नहीं ज्वाइन किए हैं तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप सिंपली Students Buzz सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। इस टाइम तक लगभग 345 प्लस मेंबर है। सो दोस्तों, यदि हम बात करें रानी लक्ष्मीबाई एक सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि आपकी झांसी उत्तर प्रदेश में है, ये बहुत ही ज़्यादा ये यूनिवर्सिटी है, बहुत ही टॉप लेवल की यूनिवर्सिटी है। और देखिए, यदि आपका मार्क्स यहाँ पे 375 प्लस आता है, जनरल कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे आपके चांसेस ज़्यादा हैं। यदि हम ओबीसी की कट ऑफ की बात करें या फिर ईडब्ल्यूएस की, तो यहाँ पे 360 प्लस, और एससी कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे 340 प्लस, और एसटी कैटेगरी से यदि आप बिलोंग करते हैं तो 280 प्लस यहाँ पे आपका कट ऑफ होने वाला है। सो दोस्तों, यदि हम बात करें यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर साइंसेस जो कि आपका बेंगलुरु कर्नाटका में है, यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे जो आपका कट ऑफ होने वाला है इस बार का 395 प्लस 10, और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 380, 385। एससी कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पे आपका जो कट ऑफ होने वाला है 370 प्लस, S C cate sorry S T category की बात करूँ तो यहाँ पे टू एट्टी फाइव प्लस यदि आपका मार्क्स है तो यहाँ पे आपके चांसेस ज़्यादा हैं। सो फ्रेंड्स, यदि हम बात करें पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि लुधियाना पंजाब में है, तो यहाँ पे जो इसका कट ऑफ होने वाला है जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे three ninety plus, OBC EWS के लिए three eighty five plus, SC candidate के लिए यहाँ पे थ्री सिक्सटी फाइव और एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे टू एट्टी फाइव प्लस होने वाला है। यदि आपका इतना मार्क्स है तो यहाँ पे आप श्योर समझ सकते हैं कि आपके इसमें चांसेस एडमिशन के ज़्यादा हैं। सो गाइस, यदि हम बात करें एम पी यू ए टी जो कि उदयपुर राजस्थान में है, तो यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपका मार्क्स यहाँ पे थ्री एट्टी फाइव प्लस आ रखा है तो यहाँ पे आपके चांसेस ज़्यादा हैं। यदि हम बात करें O B C E W S की कट ऑफ की तो यहाँ पे थ्री सेवेंटी फाइव प्लस जाने वाला है। एस सी कैटेगरी के स्टूडेंट्स की थ्री फिफ्टी फाइव और एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट्स की यहाँ पे टू एट्टी फाइव प्लस आपका कट ऑफ होने वाला है इस बार का। एंड दोस्त, मैंने काउंसलिंग के रिगार्डिंग एक वीडियो बना रखी है कि कितने मार्क्स यदि आपके हैं तो काउंसलिंग में आप अप्लाई कीजिए, वरना आपका जो पैसा है पूरी तरीके से वेस्ट होगा। ICAR को इसका बेनिफिट मिलेगा। यदि उसके रिगार्डिंग यदि आप वो वीडियो नहीं देख पाए हो तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर ICAR वाले में चेकआउट कर लीजिएगा, वहाँ पे बहुत सारी आपके यूजफुल यूजफुल वीडियोज हैं। और ICAR का इस बार का जो ओवरऑल एक्सपेक्टेड कट ऑफ होने वाला है उसके रिगार्डिंग भी वीडियो बनी है, ऑलरेडी चैनल पे अपलोड है। आप आई बटन पर ऊपर क्लिक करके वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं। और गाइज आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखा कीजिए और चैनल पे आए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आगे बहुत सारी ऐसे नोटिफिकेशन आने वाली हैं जो आपको इसी चैनल पे केवल मिल पाएंगी। सो दोस्तों, यदि हम बात करें I V R I Bareilly Uttar Pradesh की, तो यहाँ का जो कट ऑफ होने वाला है जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स की यहाँ पे थ्री एट्टी प्लस और O B C E W S की यहाँ पे three seventy five plus, S C category के स्टूडेंट्स की यहाँ पे थ्री फिफ्टी प्लस होने वाला है और एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट्स की टू एट्टी फाइव प्लस। यदि हम बात करें गाइस की इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय जो कि रायपुर छत्तीसगढ़ में है, तो यहाँ का जो कट ऑफ होने वाला है जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे three seventy five plus, E W S O B C category की बात करें तो थ्री सिक्सटी फाइव प्लस और यहाँ पे एस सी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे थ्री फोर्टी फाइव प्लस। देखिए जैसा जैसा यहाँ पे मतलब जनसंख्या होती है और आपका S C S T category की यहाँ पे जो अवेलेबिलिटी होती है उस बेसिस पे यहाँ पे कट ऑफ वेरी करता रहता है, मार्क्स आपका वेरी करता रहता है। सो दोस्तों, यदि हम बात करें P J S Telangana state agriculture university जो कि आपकी हैदराबाद तेलंगाना में है, तो देखिए यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो थ्री सेवेंटी प्लस मार्क्स आ रखा है तो यहाँ पे आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। यदि हम O B C E W S category की कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पे आपका थ्री सिक्सटी फाइव प्लस होने वाला है। एस सी कैंडिडेट के यहाँ पे थ्री फिफ्टी प्लस और एस टी कैटेगरी के कैंडिडेट के यहाँ पे टू सेवन सेवेंटी, ठीक है। सो दोस्तों यदि हम बात करें जवाहर नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर मध्य प्रदेश की, तो यहाँ पे जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे three seventy five, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए थ्री सिक्सटी फाइव और ई और एस सी कैटेगरी के लिए यहाँ पे थ्री फिफ्टी फाइव और एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के यहाँ पर जो कट ऑफ होने वाला है आपका टू एट्टी फाइव प्लस होने वाला है। सो दोस्तों यदि हम बात करें यहाँ पे नवसारी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि गुजरात में है, तो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ की बात करें तो थ्री नाइन्टी फाइव प्लस और E W S O B C की three eighty plus, S C category की यहाँ पे three forty five plus, S T category की थ्री हंड्रेड टेन प्लस। तो यहाँ पे यदि हम बात करें सी एस के पालमपुर जो कि हिमाचल में है, तो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट के यहाँ पे four hundred plus, O B C E W S के यहाँ पे three eighty five plus, S C category की यहाँ पे three fifty five plus, S T category के यहाँ पे आपका थ्री हंड्रेड प्लस होने वाला है, ठीक है। यदि हम बात करें यहाँ पे आर ए यू पूसा बिहार की, तो देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो जनरल कैंडिडेट का होने वाला है यहाँ पे आपका cut off three ninety plus, O B C और ई डब्ल्यू एस का three eighty plus, S C category का three forty five plus, E W S और सॉरी यार और S C S T category का यहाँ पे थ्री हंड्रेड टेन प्लस, ठीक है। देखिए यार अब वीडियो लंबा हो रहा है तो थोड़ा सा इधर उधर जीवान फिसल जा रहा है यार, जीभ इधर उधर चली जा रही है, तो उसके लिए सॉरी, आप लोग समझ सकते हैं। यदि हम बात करें यहाँ पे V B U Shanti Niketan West Bengal की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ होने वाला है इस बार three ninety five plus, E W S O B C का three seventy five plus, S C category का यहाँ पे थ्री हंड्रेड थर्टी प्लस और एस टी कैटेगरी का यहाँ पे आपका थ्री हंड्रेड होने वाला है। यदि हम बात करें A N G R A U जो कि आपका गुंटूर कहाँ पे है, आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम इसकी जनरल कैटेगरी की कट ऑफ की बात करें तो three ninety plus, O B C W S के यहाँ पे three sixty five plus, S C category के यहाँ पे थ्री ट्वेंटी फाइव और ई डब्ल्यू एस सॉरी यार एस टी कैटेगरी के यहाँ पे आपका थ्री हंड्रेड फिफ्टीन। सो दोस्तों यदि हम बात करें जूनागढ़ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो कि आपकी ये कॉलेज है, सॉरी यूनिवर्सिटी है आपकी गुजरात में, यदि आपका मार्क्स आता है जनरल कैटेगरी में थ्री एट्टी फाइव प्लस तो यहाँ पे आप अपना सिलेक्शन श्योर समझ सकते हैं। O B C E W S category की कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पे आपका तीन सौ साठ प्लस होने वाला है। एस सी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे तीन सौ पंद्रह प्लस और यहाँ पे हम बात करें एस टी कैटेगरी की तो यहाँ पे आपका जो cut off marks होने वाला है दो सौ पंचानवे प्लस होने वाला है। सो दोस्तों आगे कुछ और यूनिवर्सिटीज़ की यहाँ पे आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ दी गई है, तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी है, तब इस वीडियो को हम बारह मिनट के अंदर ही एंड करेंगे। और आप हमें सपोर्ट करना चाहें तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। आपको जस्ट वीडियो को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। यदि आप चाहें तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और आप हमें कोई क्वेश्चन या फिर क्वेरीज है तो आप हमें इंस्टा पर मैसेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो आपको सबसे पहला लिंक मिलता है drop your queries Rituraj Singh M Z P Instagram पे सर्च करके भी आप वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं जो भी आपका कोई प्रॉब्लम या फिर क्वेरीज हो, ठीक है। तो thank you so much guys और आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब किए बिना वीडियो को आप यहाँ पे अब स्किप नहीं करेंगे।